Hello friends, welcome to on my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Animated menu icon के बारे में कि आप अपनी website के लिए Animated menu icon कैसे बनाएंगे, यानी आप सभी मेन्यूज़ को उसमें इंक्लूड कर सकते हैं और जैसे ही आप उस एनिमेटेड आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपकी कंप्लीट मेन्यूज़ आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है लोकेश, आप देख रहे हैं future exam. सबसे पहले मैंने html का सैम्पल फॉर्मेट तैयार किया। बाद में हम बॉडी पार्ट में एक डिव बनाएंगे। तो सबसे पहले हम मेन डिव बनाते हैं जिसका नाम हम देंगे कंटेनर। यहाँ पर हम ऑन क्लिक फंक्शन क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर मैं फंक्शन का नाम लगाता हूँ माई फंक्शन और यहाँ पर ब्रैकेट में हम टाइप करेंगे दिस। इसे मैं क्लोज करता हूँ और इसे मैं कुछ नीचे कर देता हूँ। यहाँ पर हम थ्री डिव और बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं डिव, यहाँ पर इसकी क्लास देते हैं अपन बार वन और इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। इसके बाद एक डिव और बनाएंगे, डिव बार टू। इसके बाद इसे भी हम क्लोज कर देते हैं और इसके बाद एक डिव और बनाएंगे बार थ्री। यानी जब भी हम एनिमेटेड आइकन बनाते हैं अपने मेन्यूज़ के लिए तो उसमें बार का यूज होता है, यानी उसे हम बार बोलते हैं, लेकिन वो एक तरीके से डिव होती है। तो चलिए अब हम कंटेनर यानी जो हमारे मेन डिव है उसके ऊपर हम डिजाइनिंग करते हैं। तो यहाँ पे डॉट कंटेनर क्लास लगाई। यहाँ पर हम इसका जो डिस्प्ले है वो इनलाइन ब्लॉक करते हैं। इसके बाद हम इस पर कर्सर लेके जाते हैं तो वो पॉइंटर की तरह दिखना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने कर्सर टाइप किया और यहाँ पर मैं पॉइंटर कर देता हूँ। तो जैसे ही कर्सर उसके ऊपर जाएगा तो वो आपको पॉइंटर की तरह दिखाई देगा। अब हम बात करेंगे मेन डिव में यूज की गई हमारी थ्री डिव्स के बारे में। तो उसके ऊपर हम डिजाइनिंग करेंगे, यानी bar one, bar two and bar three जितनी भी हमारी क्लासेज हैं तो उनका यूज हम एक साथ कर सकते हैं। यानी जब भी आप css टाइप करते हैं तो आप मल्टीपल क्लासेस का यूज एक साथ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बार वन, बार टू तथा बार थ्री क्लासेस का यूज करके डिजाइनिंग करेंगे। आप कभी भी मल्टीपल क्लासेस का यूज करके एक जैसी सभी डिव्स की डिजाइन कर सकते हैं। इसकी मैं विड्थ देता हूँ थर्टी फाइव पिक्सल, यानी जो हमारी थ्री डिव्स है उनकी ऑटोमेटिक विड्थ हो जाएगी थर्टी फाइव पिक्सल, तीनों की सेम होगी। और यहाँ पर मैं हाइट देता हूँ फाइव पिक्सल। इसका मैं बैकग्राउंड कलर देता हूँ ब्लैक। बैकग्राउंड कलर मैंने इसका दे दिया ब्लैक। अब हम देंगे इसका मार्जिन। मार्जिन मैंने दिया सिक्स पिक्सल और जीरो। अब हम बात करेंगे ट्रांजिशन के बारे में, यानी जब भी हम एनिमेटेड आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे तो वो कितने सेकंड के बाद मूव होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं जीरो पॉइंट फाइव सेकंड, यानी बहुत फास्ट इसे मूव करवाना है, तो यहाँ पर मैं जीरो पॉइंट फाइव सेकंड देता हूँ इसे ट्रांजिशन।
इसे हम सेव करते हैं और एक बार ब्राउज़र में आके देखते हैं। तो इसे हम ब्राउज़र में ओपन करते हैं। तो जैसे ही मैंने ब्राउज़र में ओपन किया तो आपको थ्री ड्यूज दिखाई दे रही है, जो कि एक एनिमेटेड आइकन की तरह दिखाई दे रही है, लेकिन ये अभी तक किसी भी प्रकार से मूव नहीं कर रही है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले टाइप करनी होगी स्क्रिप्ट। तो यहाँ पर मैं जस्ट बॉडी पार्ट में डिव के जस्ट नीचे यहाँ पर मैं स्क्रिप्ट टाइप कर रहा हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने टैग लगाया स्क्रिप्ट, इसे मैं क्लोज करता हूँ और थोड़ा नीचे कर देते हैं इसको, और यहाँ पे टाइप किया मैंने फंक्शन। इसके बाद मैं टाइप करूँगा माई फंक्शन, यानी जो हमने मेन डिव बनाई थी जिसकी क्लास दी थी कंटेनर, उसके साथ ही हमने ऑन क्लिक इवेंट किया था जिसका नाम था माई फंक्शन, तो यहाँ पर वो आ जाएगा। इसके साथ ही ब्रैकेट में आएगा एक्स, यहाँ पर इसकी वैल्यू दे दी हमने एक्स। इसके साथ यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे X dot class list dot toggle, यहाँ पर हम वैल्यू देंगे चेंज। अब मैं इस चेंज वर्ड को कॉपी करूँगा और इसके ऊपर css अप्लाई करेंगे। तो यहाँ से मैंने कॉपी किया चेंज वर्ड को और यहाँ पर हम सीधा चलते हैं स्टाइल पार्ट में, यानी css पार्ट में। मैंने आपको पहले बताया कि इसे हम क्लास मानेंगे, यानी जो भी चेंज वर्ड है इसको हम क्लास के रूप में यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं डॉट से, तो यहाँ पर मैंने डॉट चेंज टाइप किया। अब हम यहाँ से बार वन वाली क्लास को लेके चलेंगे, यानी जो पहले डिव दी थी बार वन, उसे हम यहाँ पर पेस्ट करेंगे। तो यहाँ से हम इसके ऊपर css अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर मैंने टाइप किया डैश वेबकिट डैश ट्रांसफॉर्म, यहाँ से कोलन साइन, यहाँ पर हम रोटेट करेंगे, यानी जो भी हमने डिव दी थी उसको हम रोटेट करेंगे माइनस पैंतालीस डिग्री। यहाँ पर मैंने टाइप किया माइनस पैंतालीस डिग्री। इसके बाद हमने यहाँ पर टाइप किया ट्रांसलेट और इसे हम करेंगे minus nine pixel comma minus six pixel और इसे क्लोज कर दिया। इसके बाद हम एक बार फिर से ट्रांसफॉर्म टाइप करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ट्रांसफॉर्म टाइप किया। इसके बाद यहाँ पर रोटेट और फिर से माइनस फोर्टी फाइव डिग्री, इसके बाद ट्रांसलेट और यहाँ पर मैंने टाइप किया minus nine pixel comma minus six pixel और इसे मैंने क्लोज कर दिया। अब हम इसे सेव करके एक बार ब्राउज़र में देखते हैं और जैसे मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट बार है, यानी जो हमारी फर्स्ट ड्यू है वो क्लिक करते ही रोटेट हो रही है। यहाँ पर हमने जो 45 डिग्री एंगल दिया था उसके हिसाब से ये पहली ड्यू है, यानी जो पहली बार है वो यहाँ पर रोटेट हो रही है। इसके बाद हम बार टू को भी css अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डॉट चेंज, यहाँ पर हमने क्लास थी डॉट बार टू, तो यहाँ पर हम इसकी ओपोसिटी करेंगे ज़ीरो, यानी जैसे ही आप उन बार्स पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो सेकंड बार है वो ऑटोमेटिक हाइड हो जाएगी। तो आपको वो उसकी ओपोसिटी ज़ीरो होने के कारण वो आपको शो नहीं होगी। तो यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं कि जो सेकंड बार है उसकी ओपोसिटी ज़ीरो होने के कारण वो आपको शो नहीं हो रही है। अब हम यहाँ पर एक बार फिर से टाइप करेंगे डॉट चेंज और यहाँ पर हम टाइप करेंगे डॉट यानी क्लास बार थ्री। जो हमने डिव थर्ड में क्लास दी थी बार थ्री, तो उसको हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, यानी उसके ऊपर हम css अप्लाई करेंगे। यानी हमने जो बार वन के अंदर css अप्लाई की थी वही css हमें एक बार फिर से यहाँ पर अप्लाई करनी होगी, लेकिन यहाँ का जो हमारे जो एंगल है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने जो बार वन है उसके अंदर सबसे पहले हमने रोटेट किया था माइनस फोर्टी फाइव डिग्री, तो यहाँ पर अब हम अप्लाई करेंगे प्लस फोर्टी फाइव डिग्री और यहाँ पर हम टाइप करेंगे ट्रांसलेट और यहाँ पर मैं देता हूँ minus eight pixel comma minus eight pixel. यहाँ पर हम टाइप करेंगे ट्रांसफॉर्म कोलन साइन, इसके बाद रोटेट और यहाँ पर हम देंगे माइनस की फोर्टी फाइव डिग्री की जगह यहाँ पर आएगा प्लस फोर्टी फाइव डिग्री, यानी जो इसका एंगल है वो यहाँ पर प्लस फोर्टी फाइव डिग्री होगा। इसके बाद ट्रांसलेट और यहाँ पर हम टाइप करेंगे माइनस जैसे eight pixel comma minus eight pixel. इसको हम सेव करके एक बार ब्राउज़र में ओपन करते हैं। तो यहाँ पर हम इस इसके ऊपर क्लिक करके चेक करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक्स का आइकन है वो यहाँ पर क्रिएट नहीं हो रहा है। यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारे जो एंगल है उसके अंदर मिस्टेक हुई है।
तो हम एक बार फिर से अपनी कोडिंग में आके वहाँ पर चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिक ये यहाँ पर सही हो जाएगा।
यहाँ पर देखिए हमने माइनस सिक्स पिक्सल कर रखा है, इसे हमें प्लस सिक्स पिक्सल करना होगा।
तो इसके बाद हम इसे सेव करते हैं, एक बार ब्राउज़र में आके देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये कंप्लीट आइकन हमारा तैयार हो चुका है, यानी जो Animated menu आइकन है वो हमारा कंप्लीट तरीके से तैयार हो चुका है। यहाँ पर हम एक बार फिर से माइनस सिक्स पिक्सल करके देखते हैं तो यहाँ पर देखिए ये ऑटोमेटिक वापस वैसा का वैसा हो गया जैसा हम हमारे पहले मिस्टेक हुई थी। तो यहाँ पर आपको चेंज करना है और इसे प्लस आइकन करना है, यानी प्लस सिक्स करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक ये वापस चेंज हो गया है। यहाँ हम वापस एक बार फिर से कोडिंग में आते हैं और यहाँ पर हम कुछ चेंजेस करके देखते हैं कि हम इसमें क्या-क्या चेंज कर सकते हैं और हमारा जो आउटपुट है वो आपको कैसा दिखाई देगा। तो यहाँ पर हम इसे ट्रांस ट्रांजिशन है उसे हम चेंज करेंगे और फाइव सेकेंड कर दिया। अब जैसे ही हम इस icon bar पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए जो कंप्लीट इसकी प्रोसेस है उसे होने में इसे फाइव सेकेंड लगेंगे, यानी जब भी इस पर क्लिक करेंगे तो ये पाँच सेकेंड लेगा और यहाँ पर आपको ये एनिमेटेड दिखाई देगा। देखिए आप देख सकते हैं कि हमने ट्रांजिशन है उसे हमने फाइव परसेंट किया, यानी जो फाइव सेकेंड है वो किया। उसके बाद ये ऑटोमेटिक यहाँ पर धीरे धीरे यानी स्लोली ये वर्क कर रहा है। इसे हम 90 डिग्री करके देखते हैं। बार वन को हम रोटेट करेंगे 90 डिग्री, तो देखिए ओनली बार वन है वो 90 डिग्री रोटेट हो गई है और जो बार थर्ड है वो आपको सही दिखाई दे रही है और बार सेकंड हमने ओपोसिटी उसकी जीरो कर, यानी जब भी हम इस एनिमेटेड आइकन पर क्लिक करेंगे तो बार जो सेकंड है उसकी ओपोसिटी जीरो होने के कारण वो आपको शो नहीं होगी। इसके बाद हम एक बार फिर से इसे चेंज करके एक बार वापस सही करते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए और इसकी स्पीड भी हम फास्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर 0.5 सेकेंड इसकी स्पीड कर दी। तो देखिए ये आप एनिमेटेड आइकन आपका क्रिएट हो चुका है। आप इसे अपनी website में भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि ये जो icon bar है उसके अंदर हम मेन्यूज़ को किस तरीके से इम्प्लीमेंट करेंगे। तो थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक्स। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथ ही इस वीडियो को शेयर भी अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर करें। Thank you so much.